प्रेंज का कहना है कि जब सशी कपुर जी की फिल्म आती थी तब फियर्टर हाउस फूल हुआ करते थे उनके डायलोग्स और उनके गाने मशूर हुआ करते थे बहुत बहुत चर्चित हुआ करते थे हाली में उनका निदन हुआ है, लेकिन वो हमेशा जनता के दिलों पर अमर रहेंगे. लेकिन वेशा जनता के डिलों पर अमर रहें असंदा के दिलों पर अमर रहेंगे. शुल्स पर के दिलों पर अमर रहेंगे. अच्छा आज के हीरो के साथ कंपेर करेंगे तो कौन अच्छा है? शेशी का पूर्चा है जाना मंदला तर मग नाई तेंचो तेंचो है वेगरस ना वो उनका मतला बालग है तेमे लेवल में कोई है उनका कोई मुवीज के नेम आते है अपको दिवार एक ऐसा माना हुआ एक्टर है माना ही पड़ेगा उनके चेहरे पे हमेशा खुशाली बरस प्रश्चा है जो उनकी रिष्यक पर की वाइफ अब भी पहले बैसलर थी तब उनके साथ में आईसे गाने गाता था कि पूचो मत सब लोग खुशाल होते थे उनकी प्रम हाउस्पूल होती रहेगी उस वमाने में हाउस्पूल एग्दम हाउस्पूल एग्दम पिचर के अंदर जो अम्ता बचस उसका भाई रहता है सब करहा है कहा है कार है संतिंग सब कुछ है तेरे पास क्या है मेरे पास मेरे मां है मेरे पास मेरे मां है ऑ00 किसी की नसीब में नहीं होती दुख तो बहुत होता है। तो एक दम सुनके मतलब तो अफसोस हो गया कि इतने लिजरेंडरी और अच्छे एक्टर जो पुरा ने इतने रिइट फिल में दी है जैसे के दीवार सत्यम शिवं सुन्दरम जैसे मतलब अभी भी मतलब भुलाई नहीं जा सकती हो ऐसी मुवी मतलब हीट मुवी दीए उन्होंने